इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है विसाखा पत्नम से विसाखा पत्नम रेलवे स्टेशन पर भी सर्ण हाथसा हुआ है किरुमाला एक्सप्रेस के चार डिबो में लगी है भी सरांग जी हां बिलकुल आपने सही सुना कि बड़ी खबर आ रही है विसाखा पत्नम से आप सभी दसकों को बता दें कि आंध प्रदेश के विसाखा पटनम रेलिवे स्टेशन पर एक बड़ा रेल हाथसा होते होते पच गया है। संका प्रत बागची ने पताया कि सुबह साथ बचकर तीस मिनट पर फिजाग रेलिवे स्टेशन पर खड़ी तीरुमाला एकस्प्रेस की चार बोग्यों में अचानक आग लग गई तो भाग से उस समय उन बोग्यों में कोई यात्री नहीं था कि किसी की जान नहीं गई और क अधिकारी ने कहा कि हम दर्ज करा रहे हैं आग लगने के पीछे का कारण जानने के लिए फॉरेंसिक विसस्यों को बुलाया गया है नोंने कहा कि इसके सड़कित या कोई और कारण भी हो सकता है जो अभी इस पश्ट नहीं हो पाई है घटना इस थाल पर फॉरेंसिक बाद ही तुरगटना के पीछे के वास्तिक कारण को पता लगाया जा सकता है आगे आप सरी दसकों को बता दे कि बाल्टेयर डिविजन के डी आरेस सौरव पशाद ने बताया कि इन खाली डिब्बों को रख रखाव के लिए कोचिंग को जाना था इसके प्लेट फार्म प आए इसके बाद सुबस 11 बजे आग बुझा दी गई प्रोटोकाल के अनुसाद दो बगल के कोचों को छोड़कर पाकी रेक को तुरंत कोचिंग डीपों में दे जाए गया आप देख सकते हैं सभी दर्सक के समय हमारे चीन पर आप सभी दर्सकों को दिखाई दे रहा होग कि किस तरह से तमाम अधिकारी स्क्रीन पर हैं और किस तरह से बैरिकेटिंग कर दी गई है तुरक्षा के दिर्ष्टे बैरिकेटिंग कर दी गई है और आप देख सकते हैं यह बीत की बोगी है और बी थी बी फोर बी सिक्स और बी सेवें के एसी की चार बोगियां है इसमे आग लगी है और आप देख सकते कि किस तोर से पुलिस वाले अग्नी समन यंत्र से सीसे को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन सीसा देखे Вाइट देखिक सकते किस त्म पाइप पे चटयते विया सभी है। और नजर आने के बाद देखिए आप इस स्क्रीन पर दिखाई देगा कि इस समय जो है फायर अर्गनिश्वन जो यंत्र होता है उससे किस तरह से सीसे पर चोट पहुचाने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन फिर भी सीसे का कुछ भी नहीं हो पार लेकिन किसी तरह से कई सीसो को सीसो को तोड़ने के बाद आप देख सकते कि सीसो में जो तूटा है तूटे हुए सीसे में पानी प्रयास किया जा रहा है पानी डालने का प्रयास किया जा रहा है कि किसी तरह से आग बुझे लेकिन आग का गुबार लगातार जो है पेन के डिबों से बाहर निकलता हुआ आप सभी तरस्कों को दिखाई दे रहा है बड़ी मसकत के बाद लगबख तीन घंटे के बाद एसी की बोगी से किसी तरह से आग को काबू पाया गया है लेकिन जिसमें लगबख करीब सैकड़ो कर्मी लगे थे सैकड़ो समन कर्मी लगे थे और इसके बाद भी प्रेन के ताबू पाये गया तो यह खबर थी इस बक्त की विशाखा पटनाम रेलवेश शेसन इरुमाला एक्षपरस के चार्ट दिग्बो में घीसाड आग लगी हुई है और आप इस प्रिंट पर देख पा रहे है कि किस तरह से आग पर ताबू पाने का प्रयास किया जा रहा है तो इस बक्त की बड़ी खबर एसाथ बने रहेगा किसी अन्य खबरों के लिए तब तक के लिए हमें दीजिए जाजत और आप बने रहे फास्ट इंडिया पर नमस्कार